Hello students, welcome to my channel. आज हमारी क्लास जो होगी वो स्ट्रक्चर ऑफ एटम चैप्टर की क्लास है और इसमें आज हम लोग बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ करने वाले हैं। हमारा आज का टॉपिक बच्चों होने वाला है orbitals के बारे में, orbitals की शेप्स के बारे में। और आपको इससे अच्छी वीडियो किसी और चैनल पे नहीं मिल सकती क्योंकि मैंने बहुत सारे थ्री डी इमेजेस लगाए हैं तो आपको समझ में आ सके कि orbitals एक्चुअली होते क्या हैं, उनकी शेप क्या होती है। एंड जो आज की क्लास है बच्चों वो आपके कंपटीशन लेवल के एग्जाम के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज मैं nodes वगैरह जो हैं उन सबके फॉर्मूले और ये सारी चीज़ें पढ़ाने वाली हूँ। एंड आपको ये जो कंटेंट है वो जनरली रेफरेंस बुक में नहीं मिलता है। कोई भी आपकी रेफरेंस बुक जो आप फॉलो करते हो आप वहाँ देख लेना, आपको वहाँ नहीं मिलेगा। मैंने थ्री फोर बुक्स से मॉड्यूल से कलेक्ट करके ये मटेरियल प्रिपेयर किया है ताकि आपको बेनिफिट हो सके आपके एंट्रेंस एग्जाम के लिए। तो स्टूडेंट्स आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक, हमारा चैप्टर है स्ट्रक्चर ऑफ एटम, जैसा कि आप लोग जानते हो। एंड हम लोग पढ़ने वाले हैं orbitals के बारे में, shapes of orbitals के बारे में। ठीक है बच्चों, तो ये जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है अगर ढंग से पढ़ा जाए तो। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट्स आज का जो हमारा टॉपिक है स्ट्रक्चर ऑफ एटम, ये जो टॉपिक है हमारा वो आ, इसी क्लास आपके इलेवेंथ का है चैप्टर। एंड इसमें हमारी जो आज क्लास है वो है prabal_batch की क्लास। एंड आज जो इसका पार्ट हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो पार्ट है बच्चों पार्ट नंबर फिफ्टीन। पार्ट नंबर फिफ्टीन आज हम डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, इससे पहले हम काफ़ी सारी वीडियोस इस चैप्टर की कर चुके हैं तो आप लोग जाके इसी प्लेलिस्ट में देख सकते हैं prabal_batch के नाम से। चलिए स्टूडेंट, सबसे पहली बात कि orbital क्या होता है। आप लोग जानते हो orbital एक ऐसा स्पेस है, एक ऐसा रीजन है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन हमें मिलेगा, इसकी 99% चांसेस हैं। तो orbital क्या होता है? Orbital is the region of space around the nucleus. Nucleus के आसपास एक ऐसी जगह है within which the probability of finding electron, जहाँ प्रोबेबिलिटी जो है फाइंडिंग इलेक्ट्रॉन की वो होती है मैक्सिमम इज 99%। तो बच्चों एक ऐसा स्पेस होता है, थ्री डी शेप होती है जहाँ उसके अंदर इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस मैक्सिमम होते हैं। तो आप यहाँ पे साइड में एक डायग्राम देख रहे हो मेरे पास, तो ये जो डायग्राम है बच्चों ये डी orbital के हैं। डी orbital हमने प्रीवियस क्लासेस में क्वांटम मैकेनिकल मॉडल जो हमने डिस्कस किया है उन आ, आ, उन क्लासेस में हमने ये चीज़ें डिस्कस करी हैं कि orbitals क्या होते हैं, postulates of quantum mechanical model क्या हैं, क्या पोस्टुलेट्स को लेकर के हम आगे पढ़ते हैं। तो ये सारी शेप्स जो आप देख रहे हो स्क्रीन पे, ये शेप्स बच्चे इस तरह की आ, मैंने आपको बताई थी, ये डी orbital की शेप्स है, है ना। D X Y, D Y Z, D Z X, D X square minus Y square and D Z square, ये पांच तरह के जो हैं डी के orbitals होते हैं। चलिए आगे चलेंगे।
तो the probability of at any point, एक पॉइंट पे अराउंड द न्यूक्लियस जो हम यूज़ करते हैं श्रोडिंजर वेव इक्वेशन को यूज़ करके, मैंने आपको पहले भी ये इक्वेशन बताई है। इक्वेशन क्या होती है, श्रोडिंजर वेव इक्वेशन को यूज़ करके हम अगर रिप्रेजेंट करते हैं और किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे डेंसिटी निकालते हैं हम लोग, ठीक है। The probability at any point around the nucleus is calculated using Schrodinger wave equation and is represented by the density of that point. उस पर्टिकुलर पॉइंट पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी क्या है, इलेक्ट्रॉन के मिलने के चांसेस क्या हैं, वो हम लोग फाइंड आउट करते हैं। नेक्स्ट है the shape of electron cloud. Electron cloud की शेप जो है वो उसी इलेक्ट्रॉन की प्रेजेंस के हिसाब से हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं, उसी के हिसाब से डॉटेड डॉट्स लगाते हैं और हमें आइडिया हो जाता है कि इलेक्ट्रॉन कहाँ कहाँ प्रेजेंट हो सकता है, है ना। तो इलेक्ट्रॉन क्लाउड की जो शेप है उसके लिए हमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है। आगे चलेंगे हम स्टूडेंट, सिग्निफिकेंस पढ़ते हैं वेव फंक्शन का। मैंने पहले भी आपको वेव फंक्शन पढ़ाया है, इसको हम लोग साई से रिप्रेजेंट करते हैं, है ना, ये तो आपने देखा ही था। तो the wave function of an element of an electron in atom has no physical significance, इसकी कोई पर्टिकुलर फिजिकल सिग्निफिकेंस तो नहीं है। इन केस ऑफ लाइट और साउंड, लाइट में साउंड में जो स्क्वायर होता है एम्पलीट्यूड का, वो हमें उसका लाइट का या साउंड का इंटेंसिटी प्रोवाइड कराता है। सिमिलरली यहाँ पे भी यही होगा। तो साई का अगर हम स्क्वायर लेंगे तो हम उस पर्टिकुलर पॉइंट पे उसकी कितनी एम्पलीट्यूड है वो फाइंड आउट कर लेंगे, या फिर उस पर्टिकुलर पॉइंट पे इलेक्ट्रॉन मिलने की चांसेस क्या हैं वो हम फाइंड आउट कर लेंगे। Similarly the square of the amplitude of electron wave, electron की जो वेव है उसका अगर हम स्क्वायर कर लेते हैं तो हमें उस जगह पे इलेक्ट्रॉन की इंटेंसिटी कितनी है वो मिल जाएगी। In which in view of Heisenberg uncertainty principle means probability of finding the electron at that point. तो आपने हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल में ये चीज़ पढ़ी थी कि हम एक ही टाइम में मोमेंटम एंड पोजीशन नहीं डिटरमाइन कर सकते हैं, दोनों चीज़ें, एक चीज़ अप्रॉक्सीमेट रहेगी, एक चीज़ एक्यूरेट रहेगी, ठीक है ना। तो ये वही है, थोड़ा अप्रॉक्सीमेशन हमें लेके चलना पड़ता है। आप सिंबल देख रहे हो साई स्क्वायर, ठीक है। तो ये जो सिंबल है बच्चों, ये हमें इसकी जो वैल्यू है ये हेल्प करती है फाइंड आउट करने में। तो ये क्या चीज़ है, region around the nucleus which represents the electron density at different points is called an orbital. ये होता है orbital, and that is why the wave function for an electron in an atom is called orbital wave function. तो इसको साई को क्या कहा जाता है, इसको orbital वेव फंक्शन कहा जाता है, ठीक है बच्चों। आगे चलेंगे, एस orbitals की शेप की बात करते हैं। तो एस orbital की शेप कैसी होती है, स्फेरिकल होती है, स्फेरिकल इन शेप, ठीक है।
देखिए S orbitals are spherical in shape, so they are unidirectional orientation. अब कोई चीज़ स्फेरिकल है तो उसमें हम लोग ये नहीं कह सकते ना कि एस मतलब किस डायरेक्शन में, जो बॉल है, कोई चीज़ स्फेरिकल है तो उसमें कोई डायरेक्शन का पॉइंट रह नहीं जाता है, वो हर जगह से एक जैसा ही दिखाई देता है। ठीक है, आप किस तरफ से भी देख लो वो आपको स्फेयर ही दिखाई देगा, एक जैसा ही नजर आएगा। So the probability of finding the electron is same in all the directions. कहीं भी आप देखेंगे ऑल डायरेक्शंस में जो इलेक्ट्रॉन फाइंड करने की प्रोबेबिलिटी है at a particular distance from the nucleus, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस से, ठीक है ना, तो न्यूक्लियस से एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे आपको इलेक्ट्रॉन मिलता है। तो ये जो है एस orbital आपका स्फेरिकल शेप में होता है। मेन इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे यही है। बच्चों देखो यहाँ पे मैंने आपको दिखाए हैं one S, two S and three S. देखो फर्स्ट शेल के अंदर, जैसे अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ करती हूँ, बहुत ध्यान से समझना है इस चीज़ को। यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया, ये है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के बाहर डिफरेंट शेल्स हैं। ये फर्स्ट शेल है, ये सेकंड शेल है, इसी तरह से थर्ड शेल होगी और इसी तरह से फोर्थ शेल होगी। ठीक है, हर शेल के पास अपना एस orbital होता है, हर शेल के पास अपना एस orbital होगा। तो बेटा जो वन फर्स्ट शेल के अंदर अगर कोई orbital है एस orbital, तो उसका नाम वन एस हो जाएगा। तो फर्स्ट शेल के अंदर कोई orbital है तो उसका नाम वन एस, सेकेंड शेल के अंदर कोई orbital होगा तो उसका नाम टू एस, इसी तरह से अगर कोई थर्ड शेल के अंदर होगा तो उसका नाम थ्री एस। ठीक है ना, तो ये जो है ये शेल के नंबर के हिसाब से आपको यहाँ पे देख रहे हो आप लोग कि कौन से कौन से ऑर्बिट के अंदर कौन सा orbital प्रेजेंट है। अब देखने वाली बात यह है, समझने वाली बात यह है बच्चों कि यहाँ पे, हाँ, तो यहाँ पे आपने देखा कि फर्स्ट जो शेल है, फर्स्ट orbital है वन एस, इसके अंदर कोई भी खाली स्पेस नहीं था, कोई भी नोड नहीं है। नोड मतलब एक ऐसा स्पेस जहाँ पे इलेक्ट्रॉन ना मिले। ठीक है, अब सेकंड का देख रहे हो आप, तो यहाँ पे एक ये वाली प्लेस तो है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस हैं मैक्सिमम, रेड कलर में दिखाई दे रहा है आपको ये। एंड इसके बाद ये वाला जो एरिया है यहाँ भी आपको इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस हैं। बट जो ये वाइट स्पेस है जिसको नोड कहा जा रहा है, यहाँ पे कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं मिल सकता है, नो इलेक्ट्रॉन। इसको नोड कहा जाता है, एक ऐसा एरिया जहाँ इलेक्ट्रॉन के मिलने के चांसेस ज़ीरो हो जाते हैं। तो ऐसे ही थ्री एस में आ जाइए, यहाँ देखिए, यहाँ पे आपके पास अगर इसी तरह से देखो, ये, ये इस एरिया में इलेक्ट्रॉन मिलेगा, इस एरिया में इलेक्ट्रॉन मिलेगा और इस एरिया में भी आपको इलेक्ट्रॉन मिलेगा। खाली स्पेस कौन सी है? ये खाली स्पेस है, ये खाली स्पेस है, मतलब nodes हैं यहाँ पे, ये यहाँ पे दो nodes हैं। ठीक है बच्चों, तो ये नोड फाइंड आउट करने के लिए आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन से orbital में कितने nodes होंगे। तो ये एस orbital का आपको समझ में आ गया स्ट्रक्चर। तो अब देखते हैं कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं हम nodes पे क्वेश्चन आता है आपके एंट्रेंस एग्जाम में, जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में भी बोला। सो शेप स्फेरिकल होती है वन एस में, क्लियर है ये बात एकदम।
शेप क्या है? Spherical. Density of electron cloud क्या है? The density of electron cloud is maximum at the surface of nucleus. ठीक है, आपके न्यूक्लियस के सबसे पास में जो एस orbital अगर होता है तो उसके पास में इलेक्ट्रॉन फाइंडिंग की जो प्रोबेबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा ही मैक्सिमम होती है। nodes, वन एस के अंदर कोई नोड नहीं होता है, नो नोड। ये तो हमने अभी देखा, कहाँ देखा हमने? वन एस का शेप देखा, वन एस के अंदर कोई भी नोड नहीं है, ठीक है ना, तो नोड यहाँ पे नहीं है वन एस के अंदर। आगे चलेंगे, टू एस की बात करते हैं। अब बच्चों टू एस की शेप देखिए कैसी है, स्फेरिकल है। डेंसिटी कैसी है? The probability of density is maximum at nucleus and decrease at a distance. यहाँ पे मैक्सिमम है, उसके बाद एक डिस्टेंस पे जाने के बाद क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, उसके बाद at a distance then again increases, उसके बाद में फिर इंक्रीज हो जाती है। तो यहाँ पे तो क्या हो जाएगी, डिक्रीज, और उसके बाद फिर क्या हो जाएगी, इंक्रीज। ठीक, there is one nodal region. Nodes कितने बच्चों यहाँ पे? एक नोड है, देख पा रहे हो ना, एक नोड एरिया है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेगा हमें। तो one node is present in two S. Come to the three S orbital बच्चों, शेप क्या है? स्फेरिकल है, देख पा रहे हो। डेंसिटी कैसी है? The probability density is maximum at nucleus, nucleus के पास मैक्सिमम है। डिक्रीजेज एट अ डिस्टेंस, फिर यहाँ डिक्रीज हो गई, एंड देन अगेन इंक्रीजेज, फिर इंक्रीज हो गई, फिर डिक्रीज हो जाएगी, फिर इंक्रीज हो जाएगी। तो यहाँ पे नोडल रीजन कितने हैं? दो नोडल रीजन है, दो nodes प्रेजेंट हैं जहाँ पे इलेक्ट्रॉन जो है आपको वो नहीं मिलेगा। तो नोडल रीजन कितने हैं यहाँ पे? दो nodes हैं, इसमें थ्री एस के केस में। ठीक है, आप ये ग्राफ भी देख सकते हो बच्चों, ये ग्राफ आपको ये क्या समझा रहा है, देखो ये जो ग्राफ है यहाँ पे वो यही समझा रहा है आपको कि आप अगर न्यूक्लियस के पास देखें, ये डिस्टेंस है जितना हम दूर जा रहे हैं न्यूक्लियस से, तो पास में देखते हो तो इतना एकदम मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है। ठीक है, अगर हम साई स्क्वायर की वैल्यू का ग्राफ ले रहे हैं तो हमें यहाँ पे पता लग रहा है कि एकदम स्टार्टिंग में बहुत ही ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है और फिर डिक्रीज हो रही है। तो इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो सेंटर में और यहाँ पे अराउंड द न्यूक्लियस बहुत ज़्यादा होंगे, उसके बाद जैसे जैसे हम दूर जाएंगे तो वहाँ पे प्रोबेबिलिटी जो है वो कम हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी बाहर। ठीक है, okay, come to the next graph. दूसरे ग्राफ में आप देखो, पहले कुछ है प्रोबेबिलिटी, इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, फिर कम हो जाएगी, फिर बढ़ जाएगी। तो इसका मतलब यहाँ इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, फिर कम हो गई, फिर बढ़ गई। ठीक है, तो ये हमें ये समझा रहा है, ये वाला जो ग्राफ आया है, जो इस तरह का ग्राफ आया है, उससे हमें पता लग रहा है कि इलेक्ट्रॉन के चांसेस यहाँ पे हैं और फिर यहाँ पे हैं, यहाँ पे तो बिल्कुल भी नहीं है। तो इससे हमें ये शेप मिली कि सेंटर में इलेक्ट्रॉन के चांसेस ज़्यादा हैं, फिर यहाँ पे इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेंगे, फिर यहाँ पे इलेक्ट्रॉन फिर से मिलेंगे। ठीक है।
Come to the third graph. यहाँ पे देखो फिर से, यहाँ पे क्या हो रहा है, पहले इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, चांसेस हैं, फिर कम हो जाएंगे, फिर इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, फिर कम हो जाएंगे और फिर इलेक्ट्रॉन मिलेंगे। तो जहाँ दो स्पेसेस पे इलेक्ट्रॉन के चांसेस नहीं हैं उसको तो हम नोड कहते हैं, है ना। तो ये जो ग्राफ है ये आपको बुक्स में मिलता है और बच्चों को समझ में नहीं आता है कि क्या समझाना चाह रहा है। चलिए साइज एंड एनर्जी की बात कर लेते हैं। The size and energy of s orbital increase with increasing value of n, मतलब n की वैल्यू इंक्रीज होगी तो s orbital जो है उसका भी साइज इंक्रीज होगा, उसकी भी एनर्जी इंक्रीज होगी। मतलब फर्स्ट शेल का जो s होगा orbital उसका साइज भी छोटा, उसकी एनर्जी भी कम। सेकंड शेल का अगर s orbital है तो उसका साइज भी बड़ा, उसकी एनर्जी भी ज़्यादा। थर्ड शेल का और भी बड़ा। ये तो हमने देख ही लिया ना, ये तो हमने देखा ही है। यहाँ पे फर्स्ट का देख रहे हो आप कितना छोटा साइज का orbital है, सेकंड का कंपैरेटिवली बड़ा है और थर्ड शेल तो और भी बड़ा है। तो आप समझ पा रहे हो किस तरह दिख रहा है आपको ये वाला शेप किस तरह दिख रहा है बच्चों। इस शेप में आप देख रहे हो ना, ये सेंटर में स्पेस में इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, फिर इस कवरिंग में इलेक्ट्रॉन मिलेंगे एंड फिर बाहर वाली जो कवरिंग है आपकी इसमें इलेक्ट्रॉन मिलेंगे। तो ये इस तरह की शेप्स होती हैं। थ्री डी देखने में ज़्यादा क्लियर हो जाती हैं चीज़ें, है ना। तो इसका मतलब एन वैल्यू के बढ़ने से, अब एन वैल्यू समझ जाओ यहाँ पे क्या है, एन वैल्यू क्या है बच्चों, एन का मतलब है शेल नंबर, मतलब कि फर्स्ट शेल का होता है वन एस, सेकेंड शेल का होता है two S and third shell का होगा थ्री एस। तो जब ये one two three value increase होगी, उसी के साथ साथ आपका क्या इंक्रीज हो जाएगा बच्चों, फर्स्ट सेकंड थर्ड जो एन नंबर है उसके इंक्रीज होने से हमारी ये जो साइज़ है, ठीक है, ये बढ़ता जाएगा, साइज़ भी इंक्रीज होगा एंड साथ साथ में एनर्जी भी इंक्रीज होगी, ठीक है ना। क्लियर है ना ये बात? ओके, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अगर आपके ऑप्शंस में आता है इन चारों में से किसकी एनर्जी ज़्यादा है, तो ये समझ जाना कि एन वैल्यू देखनी है। एन वैल्यू कौन सी है, जो सामने लिखी हुई है, जो नंबर लिखा हुआ है, this is the N value, ठीक है। एन वैल्यू देख करके आपको समझना है। कम टू nodes. nodes क्या होते हैं, nodes कैसे निकालेंगे? From boundary diagrams we can see number of nodes. Number of nodes तो आप देख पा रहे थे, है ना। तो नंबर ऑफ nodes का फॉर्मूला बच्चों एन माइनस वन। क्या फॉर्मूला है? N minus one. N minus one कैसे हम लोग अप्लाई करें यहाँ पे? अगर मैं बात कर रही हूँ फर्स्ट शेल की, अगर कहीं पे n is equal to one first shell है तो एन माइनस वन का अगर फॉर्मूला अप्लाई करती हूँ तो कितना आ गया आंसर? ज़ीरो। इसका मतलब वन एस के अंदर ज़ीरो nodes हैं। आई बात समझ में? अगर मैं वहीं टू के लिए अप्लाई करती हूँ तो टू माइनस वन कितना आ जाएगा? वन। इसका मतलब वन नोड हो जाएगा। इसका मतलब टू एस के अंदर कितने nodes हैं बच्चों? वन नोड है। वो तो हमने देखा ही यहाँ पे, है ना।
सेकेंड टू एस के अंदर कितने nodes हैं, यहाँ पे हमारे पास वन नोड है, और इस वाले के अंदर कितने nodes हैं, यहाँ पे हमारे पास टू nodes हैं। तो nodes हम कैलकुलेट करेंगे तो फॉर्मूला क्या लगाते हैं, एन माइनस वन, ठीक है। ये एन माइनस वन जो फॉर्मूला है वो nodes कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है। ओके, अब ये तो nodes हो गए जो सर्कुलर nodes थे, ठीक है, but no angular node in S subshell. S subshell के अंदर कोई भी angular नोड नहीं होता है। अब angular नोड होगा क्या, इसको हम आगे देखते हैं, आगे समझेंगे, ठीक है बच्चों। Now coming to p orbitals. P orbitals बहुत इंपॉर्टेंट है। पी orbitals की बात कर लेते हैं। शेप कैसी होती है पी orbital की? डम्बेल शेप्ड होती है। डम्बेल मतलब जो एक्सरसाइज करने के लिए डम्बेल यूज़ करते हैं उसी तरह का शेप होता है इनका। For p orbitals, p orbitals के लिए एल की वैल्यू क्या बताई थी मैंने आपको, वन बताई थी ना पी orbitals के लिए, एंड एस orbitals के लिए क्या होती है, ज़ीरो होती है, ये समझाया था मैंने आपको। अब एल की वैल्यू जो है बच्चों यहाँ पे वन होती है पी orbitals के लिए, और अगर हमें इसके एम वैल्यूज़ निकालूं तो माइनस वन से लेकर के प्लस वन तक ऑल वैल्यूज़ होंगी, है ना, हाँ या ना, ऑल वैल्यूज़ होंगी ना। मैं इसको क्या लिख सकती हूँ, minus one, plus one and zero, ये तीन वैल्यूज़ होने वाली हैं जैसा आप देख रहे हो, है ना। इसका मतलब तीन तरह का पी orbital होता है, तीन तरह का होता है, कौन किसके बेसिस पे, उनकी डायरेक्शन के बेसिस पे। P X, P Y and P Z, ये तीन तरह के होते हैं, ठीक है बच्चों। इन ईच पी सबशेल, सभी पी सब सबशेल के अंदर ये तीन तरह के हमारे यहाँ पे पी orbitals होते हैं। इतना मैंने आपको quantumnumbers वाली क्लास में करा दिया था। अब यहाँ पे देखिए, ये पहला वाला है p x orbital. P x orbital जो है वो एक्स डायरेक्शन में ओरिएंटेड है, ठीक है, इसलिए इसको पी एक्स कहा गया। पी वाई orbital ये वाई डायरेक्शन में ओरिएंटेड है, एंड पी जेड orbital ये जेड डायरेक्शन में ओरिएंटेड है, इसलिए डायरेक्शन की वजह से, ओरिएंटेशन की वजह से इनके ऐसे नाम रखे गए हैं। ये ध्यान रखें इसको बहुत अच्छे से। चलिए let's see the size and energy. Size बच्चों, like s orbitals, p orbitals also increase in size and energy with the increase in principal quantum number n. N की वैल्यू बढ़ने से पी orbital का भी साइज एंड शेप जो है, साइज बढ़ जाता है। जैसे अगर मैं कहूँ टू पी के लिए, तो टू पी वाले में साइज थोड़ा छोटा होगा, थ्री पी में साइज बढ़ जाएगा एंड फोर पी में साइज और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। एनर्जी भी बढ़ जाएगी साथ के साथ में, क्योंकि शेल की एनर्जी भी तो बढ़ रही है ना। अगर न्यूक्लियस है n is equal to one, n is equal to two and n is equal to three, <clears throat> तो जैसे ही हम न्यूक्लियस से दूर जाते हैं, जैसे ही आप दूर जाओगे तो एनर्जी जो है ना वो क्या होती जाती है, एनर्जी इंक्रीज होती जाती है, ठीक। तो जो थर्ड शेल है उसका अगर पी orbital होता है, थ्री पी होता है यहाँ पे, और यहाँ पे टू पी होता है, फर्स्ट शेल में तो पी होता ही नहीं है, इतना स्पेस ही नहीं होता है, सिर्फ एस होता है, ठीक है। तो बच्चों टू पी और थ्री पी में कंपैरिजन करोगे अगर आप, तो टू पी से ज़्यादा एनर्जी जो होगी वो थ्री पी की होगी। तो इलेक्ट्रॉन जो थ्री पी में प्रेजेंट होगा वो ज़्यादा एनर्जी वाला होगा as compare to two P वाला इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना। तो साइज एंड एनर्जी का ध्यान रखना है आपको ये समझ के, क्योंकि ये डिपेंड करता है एन वैल्यू पर, ठीक है। प्रिंसिपल quantumnumbers की जो वैल्यू है एन मतलब शेल नंबर, उस पर डिपेंड करेगा। Now coming to angular nodes, nodal plane, इनकी बात कर लेते हैं। Angular nodes क्या होते हैं, नोडल प्लेन क्या होते हैं। Nodal planes, angular nodes, these represent the plane passing through the nucleus. ये डिपेंड करता है किस पे, plane passing through the nucleus where probability density is zero. मतलब हम एक प्लेन पास करेंगे बच्चों, प्लेन को ऐसा समझ लो कि ये एक ग्लास का स्लैब है जो न्यूक्लियस से पास करना चाहिए और उस ग्लास स्लैब के रास्ते में कहीं भी इलेक्ट्रॉन ना आए। अब ऐसे कितने ग्लास स्लैब आप फंसा सकते हो किसी भी स्ट्रक्चर में। अगर मैं बोलूँ कि एस orbital है, देखा आपने, सोच लिया स्फेरिकल शेप का था, क्या मैं उसके बीच में कहीं पे भी ऐसा स्लैब, ग्लास का, कांच का स्लैब, मान लीजिए ये कांच का स्लैब है मेरे पास, कुछ भी देख रहे हो आप लोग, ठीक है, अगर मैं इसको उसके बीच में फंसा देती हूँ, एस orbital के बीच में न्यूक्लियस से पास होना चाहिए, तो क्या ये ऐसा होगा कि ये कहीं पे भी इलेक्ट्रॉन से टच ना हो? नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं है। एस के केस में पॉसिबल नहीं है ना, तभी तो एस वाले में कोई एंगुलर नोड था ही नहीं, पी वाले में angular nodes होंगे, ठीक है, देखते हैं कैसे होंगे। तो एंगुलर नोड क्या होता है, प्लेन, ऐसा प्लेन पास करें अगर हम जिसको न्यूक्लियस से, ठीक है, और वहाँ पे उसके इलेक्ट्रॉन टच नहीं होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वहाँ जीरो हो जाए। तो एंगुलर नोड है ना बच्चों, इसकी वैल्यू जो होती है उसको हम वैल्यू ऑफ एल इससे भी निकाल लेते हैं, ये इसका फॉर्मूला रहता है, देख लो ध्यान से। Angular node is equal to value of L, जितनी एल वैल्यूज उसके बेसिस पे हम निकाल सकते हैं। देखते हैं, ये देखो एंगुलर नोड, अब यहाँ पे आप देख रहे हो पी एक्स की शेप देख रहे हो, पी एक्स जो है कैसी शेप का है, ये इस तरह की शेप का दिखाई दे रहा है आपको, आप सामने से अगर देखोगे। इसके बीच में अगर मैं ग्लास की स्लैब यहाँ फंसाती हूँ, न्यूक्लियस से पास करेगी और वहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन भी नहीं होगा। तो ये सही है, समझ में आ रहा है आपको। ये क्या है, इस तरह से एक ग्लास स्लैब है जो हमने फंसाया है, या ऐसा प्लेन है जो न्यूक्लियस से पास कर रहा है और वहाँ पे chances of finding electron are zero. ये होता है एंगुलर नोड। इसी तरह से पी वाई में देख लीजिए, ये एक ग्लास का स्लैब जैसा आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, ऐसा ही पी जेड में देख लीजिए, ये आपको दिखाई दे रहा है। तो ये जो अपने एंगुलर नोड, मतलब जो ऐसा कुछ लगाया है प्लेन जहाँ से इलेक्ट्रॉन के चांसेस जीरो हों, उसी को कहते हैं हम लोग एंगुलर नोड। क्या कहते हैं बच्चों, इसी को एंगुलर नोड कहा जाता है, ठीक है।
तो P X P Y P Z जो आपने अभी शेप देखी है वो कौन से पी है? वो टू पी है, two P X, two P Y and two P Z. अब हमने एल का फॉर्मूला यहाँ पे क्या अप्लाई करा, ये आपने फॉर्मूला देखा ना बच्चों, ये लिख रखा है फॉर्मूला क्या, angular node is equal to value of L. P वालों के लिए वैल्यू ऑफ एल क्या थी, एस के लिए वैल्यू ऑफ एल क्या थी, जीरो, पी के लिए वैल्यू ऑफ एल क्या थी, वन। तो इसका मतलब पी में जो एंगुलर नोड होगा वो वन होगा, ठीक है। और डी के लिए वैल्यू ऑफ एल क्या थी, टू, तो वहाँ पे देखेंगे उसकी बात वहाँ पे करेंगे। अभी यहाँ पे समझ में आ गया आपको कि एल की वैल्यू वन है तो यहाँ पे एंगुलर नोड भी वन ही होगा, ये इसका फॉर्मूला है, ठीक है बच्चों। यहाँ पे देख लो, इसको और क्लियरली दिखाई दे रहा है आपको इस स्ट्रक्चर में। ये एक हमारा orbital है और यहाँ पे हमने इस तरह से एक प्लेन पास करा है उसके बीच में से, तो दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे कोई चांसेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स नहीं है। सिमिलरली इसमें समझ में आ रहा है, इसमें भी समझ में आ रहा है, तो ये एक प्लेन होता है, ठीक है। तो इन सभी में बच्चों देखो, टू पी हो, थ्री पी हो, फोर पी हो, सबके केस में एल की वैल्यू वन ही होती है। कौन सा क्वांटम नंबर है ये? Azimuthal quantum number. Azimuthal quantum number जो है बच्चों वो हर जगह आपके कोई भी पी orbital हो, टू पी हो, थ्री पी हो, फोर पी हो, सब में यही होता है। सभी में क्या है, एंगुलर मोमेंटम, एंगुलर नोड क्या रहेगा सब में, वन रहेगा, वन ही रहेगा, इससे ज़्यादा कम नहीं हो सकता है, ठीक है ना। क्लियर हो गया ये बात, तो क्लियर है। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं Radial nodes की। Radial node is a circular ring that occurs as a principal quantum number increases. जैसे जैसे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर बढ़ता जाएगा वैसे वैसे एक रिंग और ऐड होती जाएगी, ठीक है, एक सर्कुलर रिंग, तो वो चीज़ होती है Radial नोड, ठीक है बच्चों। तो Radial नोड दो तरह के nodes बताए मैंने आपको, एक Radial नोड और एक आपका एंगुलर नोड। तो Radial नोड तो वही था जो हमने एस में पढ़ लिया था ऑलरेडी, ठीक है ना। अब एंगुलर नोड भी आप पढ़ चुके हो पी में। एंगुलर नोड एक प्लेन होता है और रेडियल <clears throat> सॉरी Radial नोड एक कवरिंग होती है, एक एक ट्रांसपेरेंट कवरिंग होती है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन ना हो, ठीक है। चलिए, radial node for P orbitals कैसे निकालेंगे, फॉर्मूला क्या है उसका, n is equal to two, ये फॉर्मूला आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर n minus L minus one, ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो। दोनों फॉर्मूले से आपका Radial नोड की वैल्यू जो है वो आ जाती है। तो टू पी के लिए अगर मैं Radial नोड का फॉर्मूला अप्लाई करती हूँ, कौन सा वाला फॉर्मूला, एन माइनस टू वाला फॉर्मूला अगर हम अप्लाई करते हैं, ये एन माइनस टू वाला फॉर्मूला है, इसको मैं अप्लाई करूँ अगर टू पी के लिए, बच्चे टू पी के केस में एन की वैल्यू क्या होती है, एन की वैल्यू टू हो गई, two minus two is equal to zero. इसका मतलब है कि टू पी में कोई भी Radial नोड नहीं है। Radial नोड मतलब ऐसी कोई भी सर्कुलर कवरिंग नहीं है, जैसे टू एस में, थ्री एस में आपने देखी थी, टू एस में देखी थी ना इस तरह से।
तो ये जो खाली स्पेस था वो नोड था ना, ऐसा कोई भी खाली स्पेस जो है वो टू पी में नहीं होता है, जैसा कि हमने अभी देखा है। थ्री पी में देखते हैं, थ्री पी में अगर मैं ये फॉर्मूला अप्लाई करूँ एन माइनस टू वाला, तो three minus two is equal to one, मतलब यहाँ पे वन Radial नोड होगा। एंड फोर पी में कैसे होगा, फोर पी में four minus two is equal to two, मतलब यहाँ पे टू Radial nodes होंगे बच्चों। अब Radial नोड दिखाई कैसे देंगे पी orbital में, वो देखना हमारी इंपॉर्टेंस है। यहाँ देखो, समझ में आ रहा है, ये डायग्राम आपको बहुत रेयर है कहीं पे मिल जाए, ठीक है। तो मैंने आपको बहुत ही ज़्यादा रिसर्च बेस्ड nodes बना के दिए हैं, आपको किसी भी एक बुक में नहीं मिलेगा और एंड चीज़ें समझ में नहीं आती just because of this reason only. तो बच्चों यहाँ पे देखो टू पी ऐसा होता है देखने में, कोई भी यहाँ पे Radial नोड नहीं है, मतलब कोई भी यहाँ पे ऐसा नहीं है कि कवरिंग हो, ठीक है, कोई खाली स्पेस नहीं है। फिर यहाँ पे क्या हो रहा है थ्री पी में, इस जगह पे इलेक्ट्रॉन मिलेगा, उसके बाद इस जगह पे इलेक्ट्रॉन मिलेगा, है ना। जो खाली स्पेस है ना बीच में, इसको नोड कहा गया है। कौन सा नोड है ये, ये है Radial नोड, ठीक है। और Angular नोड कैसा होता है, Angular नोड लगाया जाएगा यहाँ पे, ठीक है। Angular नोड कितने हैं यहाँ पे, Radial नोड कितने हैं वन, और Angular नोड कितने हैं वन। टोटल nodes कितने हो गए टू। समझ में आई ना, ये कौन सा नोड लगाया मैंने यहाँ पे, मैंने यहाँ पे Angular नोड लगाया है। क्लियर हो गई ना बात, समझ में आया ना। तो Angular नोड तो यहाँ पे भी वन था, है ना, पर यहाँ पे Radial नोड नहीं है टू पी के केस में, तो Angular नोड तो यहाँ पे भी वन ही है, पर Radial नोड यहाँ नहीं है। चलिए अगले में देखते हैं फोर पी में, यहाँ पे हमने लगाया Radial नोड, Radial नोड यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक। Angular नोड की बात करते हैं, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन मिलेगा, यहाँ इलेक्ट्रॉन आपको मिलेगा, उसके बाद यहाँ पे इलेक्ट्रॉन आपको मिलेगा, है ना। कहाँ कहाँ इलेक्ट्रॉन नहीं मिल रहा, इस जगह पे और इस जगह पे नोड क्रिएट हो रहा है, मतलब खाली स्पेस है। तो कौन सा नोड है बच्चों ये, ये है Radial नोड। Radial नोड कितने हो गए यहाँ पे, टू हो गए, ठीक है। एंड Angular नोड कितना हो गया, वन हो गया। तो Angular नोड तो पी के केस में हर जगह वन ही चलेगा। हमने देखा था ना फॉर्मूला क्या था, Angular नोड का फॉर्मूला क्या था, angular node is equal to value of L, जितनी वैल्यू ऑफ एल उतना Angular नोड। तो पी के लिए हमेशा जो एल वैल्यू है वो वन ही रहती है, ठीक है, तो इसलिए Angular नोड वन ही रहेगा। एंड Radial नोड की बात करते हैं तो Radial नोड का फॉर्मूला हम हर जगह अप्लाई करते हैं, तो हमारा फॉर्मूला क्या आएगा, देखो एन माइनस टू मतलब four minus two is equal to two. तो देख देख रहे हो आप यहाँ Radial नोड कितने हैं, दो हैं। यहाँ पे कितने हैं, three minus two is equal to one, तो यहाँ पे Radial नोड कितना है वन, और यहाँ पे two minus two is equal to zero, तो यहाँ पे Radial नोड कितने हैं जीरो। क्लियर हो गई ना ये बात, I think आपको समझ में आ गया होगा, बहुत क्लियरली समझा दिया मैंने, ये है क्या।
चलिए अब चलते हैं डी orbitals पे, ठीक है। डी orbitals बच्चों, डी orbitals होते हैं हमारे थोड़े और कॉम्प्लेक्स, एस और पी से ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होगा ये, ठीक है। D orbitals have double dumbbell shape. कैसी शेप होती है? डबल डम्बेल, <clears throat> इस तरह की शेप होती है, डबल डम्बेल शेप होती है, विच हैज़ डोनट। अब यहाँ पे एक ऐसा भी है जिसकी डोनट लाइक शेप होती है। डी जेड स्क्वायर जो होता है वो थोड़ा अलग शेप का होता है, ठीक है। अब इनमें भी डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज होती हैं, ये भी एक्स वाई जेड डायरेक्शंस में अलग अलग ओरिएंटेशंस में अलग दिखाई देते हैं, इसलिए these are also directional dependent. Okay, next is there are five d orbitals. Total five d orbital हैं हमारे पास। कौन से कौन से? D x y, d y z, d z x, d x square minus y square and d z square. ठीक है बच्चों, शेप देखिए इनकी कैसी होती है। ये है डी वाई जेड, ठीक है। तो ये वाई जेड वाला जो है ना बच्चों, वो वाई और जेड जो है इनके बीच में बनाया जाता है जनरली, ठीक है। ये है डी, आपको बनाने में से कभी कहीं नहीं आते हैं orbitals, इन पे बस क्वेश्चंस आ सकता है क्वांटम नंबर से बेस्ड, और एंट्रेंस एग्जाम में nodes वाले क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आने के चांसेस होते हैं, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। शेप जो है उसका आपको इतना क्वेश्चन कुछ नहीं करना है, कहीं ड्रॉ करने नहीं आएगा। तो नेक्स्ट है d y x x y, next है डी जेड स्क्वायर। इसकी शेप है ना, ये दिख रही है डोनट लाइक शेप। डोनट देखा है ना, एक स्वीट होता है डोनट, इस तरह का दिखता है, ठीक है। तो डोनट नहीं तो आपने वो देखा होगा इडली वड़ा, वड़ा जो होता है वो कुछ इस इस शेप का होता है, ठीक है। तो डी जेड स्क्वायर हो गया, ये डी एक्स जेड हो गया, और ये वाला होता है d x square minus y square. तो पांच तरह के हो गए टोटल। एनर्जी की बात कर लेते हैं, साइज एंड एनर्जी। तो यहाँ पे भी क्या है बच्चों, as the principal quantum number n increases the shape remain same but differ in size. N की वैल्यू इंक्रीज होने से, है ना, हम बार बार यही बात कर रहे हैं ना कि एन की वैल्यू बढ़ेगी, इंक्रीज होगी, तो उसके हिसाब से क्या होता है, साइज भी बढ़ जाता है एंड एनर्जी भी बढ़ जाती है। साइज एनर्जी दोनों बढ़ जाएंगे। तो nodes यहाँ पे भी दो तरह के हैं, Radial एंड एंगुलर। तो डी orbital का Radial नोड निकालने का तरीका क्या है? अब यहाँ पे फॉर्मूला क्या रहेगा बच्चों, एन माइनस थ्री। वहाँ पे फॉर्मूला क्या था, पी के केस में फॉर्मूला क्या था, एन माइनस टू। डी के केस में फॉर्मूला क्या है, एन माइनस थ्री। ये फॉर्मूला किस चीज़ का है, Radial नोड का, ये ध्यान रखना है। और Radial नोड का फॉर्मूला यहाँ पे क्या रहेगा, पी के केस में क्या है बच्चों, एन माइनस टू, डी के केस में क्या है, एन माइनस थ्री, ठीक है ना, क्लियर हो गया। अब यहाँ पे देखिए एक और फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो, वो फॉर्मूला हर जगह चलेगा। एक फॉर्मूला और है जो हर जगह चलेगा, ये वाला फॉर्मूला।
N minus L minus one, ये फॉर्मूला हर जगह अप्लीकेबल है। एस में लगा लो, पी में लगा लो, डी में लगा लो, ये फॉर्मूला सबके लिए है Radial नोड का। तो ये फॉर्मूला ज़्यादा ईजी है, ज़्यादा बेटर है, इसको आपको याद करने की, कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि आप पी में तो एन माइनस टू लगाओगे, डी में एन माइनस थ्री लगाओगे, दो दो फॉर्मूले लर्न करोगे। इससे अच्छा है Radial नोड का यही फॉर्मूला लर्न कर लो, n minus L minus one, ये फॉर्मूला एवरीवेयर कहीं भी लगा लो, एवरीवेयर एवरी केस, ठीक है ना। तो ये ज़्यादा ईजी है। एन की वैल्यू पुट करो, एल की वैल्यू पुट करो और माइनस वन कर दो, सिंपल। बाकी आपकी मर्जी है जो आपको कंफर्टेबल लगे। तो बच्चों अगर हम थ्री डी में निकालते हैं तो थ्री डी में Radial नोड आया ज़ीरो, ठीक है ना। फोर डी में आ, कितना आया नोड वन, एंड फाइव डी में कितना आया टू। चलिए देखते हैं क्या बात कर रहे हैं ये। Angular nodes in D orbitals कितने होते हैं? दो होते हैं। कैसे होते हैं Angular nodes? देखो ये शेप देख रहे हो आप, इस तरह की शेप है। तो यहाँ पे क्या किया इन्होंने, ऐसे हम दो प्लेन फंसा सकते हैं, ठीक है। इन्होंने दो प्लेन फंसा दिए हैं जहाँ पे जो न्यूक्लियस से भी पास कर रहे हैं एंड वहाँ पे इलेक्ट्रॉन फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी जो है वो भी क्या है, ज़ीरो है, ठीक। तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे Angular नोड। तो डी के केस में Angular नोड हमेशा कितने होते हैं, टू Angular nodes होते हैं हमेशा, ठीक है ना। कितने होते हैं, टू होते हैं। तो Angular नोड आप देख रहे हो यहाँ पे भी दो हैं, यहाँ भी दो हैं, यहाँ पे भी दो हैं। एंड यहाँ पे थोड़ा अलग केस है, यहाँ पे थोड़ा जो Angular नोड है बच्चों वो इस तरह का होता है, ठीक है। ये थोड़ा स्ट्रक्चर देख के आपको याद रखना है कि थोड़ा डिफरेंट तरीके का Angular नोड आपका बाकी केसेस में है। To sum up in general in an orbital, अब सारी वैल्यूज़ को अगर हम जोड़ के देखेंगे क्या बात हो रही है। चलिए अभी यहाँ पे देखते हैं, एक मिनट, एक चीज़ बता देती हूँ मैं आपको। यहाँ पे Radial नोड किस तरह का होगा। Radial नोड बच्चे देखो, अगर डी orbital ऐसा दिख रहा है, ये कौन सा है, थ्री डी orbital है, है ना। वन डी और टू डी तो होते ही नहीं है, ये तो होते ही नहीं है, ठीक है। थ्री डी orbital ऐसा दिख रहा है आपको। अगर मैं कह रही हूँ कि थ्री डी orbital में Radial नोड इसमें तो नहीं है कोई भी, ठीक है, नो Radial नोड। अगर मैं अगले की बात करूँ, फोर डी की बात करूँ, इसमें एक तो ये हो गया, इसके ऊपर एक नोड आएगा बच्चों, कैसा नोड आएगा, इस तरह से, जिसमें इलेक्ट्रॉन फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी फिर से हो जाएगी, ठीक है।
तो आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे कितने nodes बन गए, ये जो एरिया है ना ये नोड हो गया, ठीक है। तो फोर डी में कितने नोड हैं, वन। अगर आपको स्ट्रक्चर से समझ में आता है तो आप स्ट्रक्चर बना के देख लेना, अगर आपको स्ट्रक्चर से नहीं समझ में आता है तो फॉर्मूला बना के देख लेना, फॉर्मूला अप्लाई कर लेना। मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं, Radial नोड की भी और Angular नोड की भी, ठीक है। तो चलिए लास्ट वाले चीज़ों को हम समराइज़ कर लेते हैं सबको। टोटल नंबर ऑफ nodes कितने होंगे, N minus one. Radial nodes का फॉर्मूला होता है N minus L minus one, ये फॉर्मूला हर जगह अप्लाई करोगे चाहे कुछ भी हो। Angular nodes का जो फॉर्मूला होता है वो एल से भी नोट कर सकते हो, एंड नोडल प्लेन जो है वो भी एल से डिनोट कर सकते हो। तो सभी orbital की जो बातें हैं वो मैंने आपको क्लियर कर दी हैं। तो आज की क्लास बच्चों यहीं तक। आज की क्लास में हमने orbitals के बारे में एंड nodes के बारे में सारी चीज़ें डिस्कस की हैं। इस पे क्वेश्चंस आना बहुत ही ज़्यादा कॉमन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट चीज़ बच्चों, हमारी एक क्लास और रह गई है इस चैप्टर की, जो है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की, और इसमें मुझे आपको क्वेश्चंस कराने हैं इस टॉपिक में से, quantumnumbers में से और nodes वाले टॉपिक में से एमसीक्यूज कराने हैं आपको बुक्स वाले। तो मैं आपको यहाँ पे एक क्लास लूँगी, लाइव क्लास लूँगी जिसमें मैं आपको क्वेश्चंस कराऊंगी एमसीक्यू बेस्ड। मैंने बना रखी है फाइल, तो उससे पहले ये दोनों क्लासेस को कंप्लीट कर लेना। कौन सी क्लास को? quantumnumbers वाली क्लास को और इस वाली क्लास को कंप्लीट कर लेना, ठीक है, orbitals वाली क्लास को, ताकि आप वो क्लास जो है लाइव वाली क्लास वो ले सको और ईजिली क्वेश्चंस को कर सको। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज के लिए इतना ही। And like the video, share to your friends and subscribe to my channel. Bye bye.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.